उत्तर पिडिता गरवती हो गई तो उसे घर पात की तवा खिला दी करीब पांच महां के भूड को पिडिता थेले में लेकर कोटवाली पहुंच गई और आरोपी के खिलाफ कारवाई की मांगी। पिडिता के साथ उसकी मां ना बताया कि घरना के बाद बेटी तरी सहमी रहती थी। उसके कई बार प्मुचा गया लेकिन उसने तरगन का कारण नहीं बताया। जिसके चल से पहले आरूपी के खिलाफ शिकायत नहीं की गई। और जब शिकायत करने का इरादा किया तो पुलिस ने पिडिता को साथ गहंटे बेठा कर कोई डिपोर्ट नहीं दिगी। पिलिता बार-बार अधिकारियों के चक्कल लगाती रही। आखिरकार पुलिस को मुकद्मा काया नहीं करना पड़ा। पुलिस ने गाउन निवासी मनोज पूतर शंकर के खिलाफ संबंदी धाराओं में मुकद्मा दायर कर लिया। SSI शुरेश चंद्र गोतम ने बताया कि युगती अपने मा के साथ गौतवाली पहुंची है। वसके हाथ में ठेला था जिसमें मृतिक भून रखा हुआ था। ठेले से बहुत दद्दू आ रही थी। पुलिस ट्रीम ने आरूपी की गरफतारी के लिए जबिश थी लेकि आरूपी घर से फरार है। हसानपुर से SPN के लिए चान अंसारी की रिपोर्ट।